Home making लगती बहुत बड़ी चीज़ है, यह ज़िम्मेदारी लगती है जो सब अपने अपने एक्सपीरियंस और एफर्ट डाल के करते हैं और अपने घर को, अपने kitchen को वेल मेंटेन, ऑर्गेनाइज और डेकोरेट करने की ट्राई करते हैं और अपने आप को टाइम देने की कोशिश करते हैं। ऐसे ही home making tips या हैबिट जो एकदम प्रैक्टिकल है, जो मैंने अपनाई है और सारे एफर्ट लगाकर फिर मैंने आपके साथ शेयर किया है और मुझे बहुत ही इफ़ेक्टिव साबित हुई है। I hope कि आपको भी इफ़ेक्टिव लगेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं बालकनी में आई थी तो कपड़े मेरे सूख रहे थे, वो भी मैंने ले लिए। साथ ही साथ जो भी टॉवेल्स वगैरह थे वो भी मैंने जो है सूखने के लिए छोड़ दिए थे। और अभी यूएई में गर्मी का टाइम है तो यहाँ पर मेरे पौधे थोड़े बहुत सूख जाते हैं तो टाइम टाइम पर मुझे उसे पानी देना होता है, वरना क्या रहता है कि वो पूरे ही मेरी जो साल भर की मेहनत है वो ख़राब हो जाती है। देखा तो थोड़ी बहुत धूल वगैरह भी थी तो मैं बालकनी में जो झाड़ू रहता है उससे ही जो डस्टिंग वगैरह करती हूँ मैं, कोई भी यहाँ पर वैक्यूम वगैरह यूज़ नहीं करती। इसके लिए मैं अलग ही झाड़ू यहाँ ही रखती हूँ। तो यहाँ पर हमें कहने का मतलब वो है कि जहाँ पर जो भी हमें दिखे वो तुरंत ही कर देना चाहिए, वरना उस पर्टिकुलर काम के लिए कोई भी टाइम हम निकाल नहीं पाते। वो जो भी काम करते हैं साथ में जो भी काम दिख जाता है उसे करने में हार्डली आपको
पाँच से दस मिनट लगते हैं और सारा ही आपका जो काम है वो निपट जाता है, सारा एरिया क्लीन हो जाता है। और यहाँ पर मेरी जो बोरिंग काम मुझे लगता है वो है कपड़े फोल्ड करना, आयनिंग करना। तो वो दोनों ही काम जो मैं ज़्यादातर टालने की कोशिश नहीं करती, पर कभी-कभी क्या है कि इकट्ठा हो जाते हैं, आलस है क्या करें। तो यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ, बच्चे का जो मेरी डॉटर है उसकी एग्ज़ाम चलने आने वाली थी तो मैं उसको ही साथ में पढ़ा रही थी, साथ में मेरे कपड़े भी फोल्ड हो रहे थे। और अभी देखो मैं कपड़े फोल्ड कर लिए हैं वो और साथ ही साथ मैं डिवाइड भी कर देती हूँ कि कितने को मैंने प्रेस करनी है और कितने को मुझे आगे चाहिए, कितने फोल्ड करने हैं। तो साथों साथ मैंने आयनिंग के लिए भी आ, जो है सेटअप तैयार कर दिया है। वो हाँ, जो भी थोड़े बहुत ही कपड़े थे वो भी मैं आयनिंग साथ ही साथ कर दूँगी, वरना वो तीन चार कपड़े कब ढेरों में कन्वर्ट हो जाते कट वो पता नहीं चलता और फिर वो काम करने में हमें बहुत ही आलस आती है, बहुत ही टाइम लगता है। तो यहाँ थोड़े बहुत कपड़े थे और साथ ही साथ जो काम आपको अच्छा नहीं लगता, जो काम आपको बोरिंग लगता है, उसके साथ आप अपना जो भी अच्छा वाला काम है उससे जोड़ दो। तो यहाँ आयनिंग हो रही है, साथों साथ मैंने जो भी यूट्यूब में स्पीच वगैरह सुनती हूँ वो मैंने साथों साथ चला दिया था। तो क्या होगा कि उसमें थोड़ा मन रहेगा तो ये काम हमारा जल्दी से निपट जाएगा बिना किसी एफर्ट के। यहाँ पर हमारी आयनिंग भी हो चुकी है, वो सारे ही मैं कपड़े कपबोर्ड में रख दूँगी।
और जो ये home making है, जो टिप्स ये कहो या हैबिट्स कहो, वो टाइम के साथ आता है, एक्सपीरियंस के साथ आता है, कोई एक दो दिन में नहीं सीख पाता। तो यहाँ पर मैं कैसे home making करती हूँ वो ही शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर देख सकते हो कपड़े रखने गई तो थोड़े बहुत कपड़े इधर के उधर चले गए थे, यानी कि जो भी टॉप्स वगैरह रखने हो, बॉटम्स वगैरह रखने हो तो वो अपने प्लेस पर नहीं थे, तो थोड़ा बहुत वो कर लिया। जो भी चीज़ें हम पहले ही जब रखते हैं तभी हमें जो भी उसकी प्लेस है वहाँ ही रखना चाहिए, वरना मिस मैच हो जाता है, फिर ढूंढना पड़ता है। तो यहाँ पर जो भी आयनिंग वगैरह का सेटअप था वो भी मैंने अब आ, निकाल दिया है। और जो मैं मैट नीचे बिछाने के लिए यूज़ करती हूँ वो ही मैं आयनिंग के लिए यूज़ करती हूँ, कोई भी एक्स्ट्रा मैट वगैरह मैं लेती नहीं हूँ। यहाँ पर आप कपबोर्ड में देखा तो मुझे यहाँ पर याद आया कि मुझे इसमें नेफ्थलीन की गोली लगानी है, तो जो भी पॉलीथीन बैग थी उसको कट कर दिया और फिर मैं इसके रबर बैंड लगाकर सिक्योर कर दूंगी, पोटली जैसा बना लूँगी, फिर कपबोर्ड में रख दूंगी। कपबोर्ड में वैसा मेरे नेफ्थलीन गोलियाँ रहती है पर इस वाले में नहीं थी क्योंकि इसको मैंने अभी डिक्लटर किया था। तो इससे अच्छी सी स्मेल आती है, जो वुडन की स्मेल है वो चली जाती है, इंसेक्ट वगैरह होता है वो इसकी स्मेल से चले जाते हैं। और यहाँ पर जो भी मॉइस्चर वगैरह रहता है उसकी भी जो स्मेल रहती है वो भी ये सोक कर लेता है। तो अभी डिक्लटर किया था तो ये सारे ड्रेसेस वगैरह शॉर्ट हो गए थे प्राती के, वो सब निकाले हैं और उसको मुझे ले जाना है इंडिया। तो यहाँ पर जो भी सामान वगैरह है जो डिस्कार्ड हम करना चाहते हैं या किसी को डोनेट करना चाहते हैं तो उसको अलग आपको रखना चाहिए, वरना फिर एंड टाइम पे जब ढूंढना होता है तो एक यहाँ एक यहाँ मिलता नहीं, टाइम भी बहुत ही कंज्यूम होता है। तो यहाँ पर मैं इस तरह के बॉक्स जो आप पैकेजिंग में आ जाते हैं या कोई भी चीज़ें लेते हैं उसमें रहते हैं, तो आप इसे इसे स्टोर करके रखें। तो इसमें आप देख सकते हो कितनी अच्छी स्पेस है और लगता भी अच्छा है। तो ऊपर के स्टिकर वगैरह मैं निकाल दूंगी और वैसा ही ट्रंक वाला जो ये थर्मोकोल का बॉक्स है आप साइड में भी देख रहे होंगे, उसका वीडियो मैंने शेयर भी किया था, उसको मैंने फैब्रिक से आ, कवर किया है। तो एक अच्छा सा किसी को लग ही नहीं सकता कि ये थर्मोकोल का बॉक्स है। तो इसको भी मैं वैसे ही करूँगी, पर अभी मुझे टाइम नहीं था। सारे ही जो मेरी कुर्ती कुर्ताज वगैरह है जो मुझे रीयूज़ करने हैं, जिसका मटेरियल मुझे चाहिए आगे वीडियोस में, वो सब मैंने एक जगह पर रख दिया है। साथ ही साथ थोड़ा बहुत सामान जो ये बेड है उसके बॉक्स में था तो वो भी मैंने निकाल दिया, उसको भी खाली कर दिया। कभी-कभी चीज़ें घर में रहती है पर एंड टाइम में वो मिलती नहीं, एक साथ रहती है तो जब भी चाहिए वो मिल जाती है। तो इसको खाली कर दिया, उसमें अभी रिस्टॉक करेंगे दूसरी चीज़। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये सारा चीज़ मैंने यहाँ पर रख दिया है ट्रंक में। ट्रंक भी आप बोल सकते हो, बक्सिस है सारे ही, दोनों ही दोनों। और अभी जो कपड़े आपको दिखाई दे रहे हैं उसको मुझे अभी करना था सिलाई वगैरह। और यहाँ पर देखा तो डस्टबिन भी भर गई थी, उसको मैंने खाली कर दिया। और साथों साथ आप देख सकते हो जो हमारे बेड के साइड में कोई भी टेबल्स हो, साइड टेबल हो, ड्रेसिंग हो, सब इस तरह से भरा पड़ा रहता है। उसको टाइम टू टाइम क्लीन करना पड़ता है, ऑर्गेनाइज करना पड़ता है। तो वही मैं कर रही हूँ, जो भी मुझे दिखाई दे रहा है वो साथ ही साथ करती जाती हूँ, कुछ भी टाइम नहीं लगता। और फिर क्या रहता है कि कभी-कभी सोचने में भी टाइम चला जाता है, उसी टाइम में हम काम कर भी देते हैं। तो यहाँ पर जो भी चीज़ें बिखरे पड़ी थी वो सब क्लीन कर लिया, ऑर्गेनाइज कर लिया। तो इस तरह से हमारा ड्रेसर भी अच्छे से ऑर्गेनाइज हो चुका है। अब सारा है जो प्रेस वगैरह है उसको अच्छे से फोल्ड करके वायरिंग को रख दूँगी। और फिर जो ये दो, जब भी हम कभी कभी क्या रहता है रेडीमेड कपड़े लेते हैं तो उसकी जो स्टिचिंग है बहुत ही अच्छी नहीं आती, खाली एक ही सिलाई उसमें रहती है। तो जब भी कपड़े हम लेते हैं तो डबल सिलाई करना ज़रूरी है। यहाँ पर मैं एक बात ज़रूर शेयर करना चाहूँगी कि मुझको सिलाई वगैरह कुछ भी आता नहीं था, पर मैंने वैसे ही सिलाई मशीन ले ली। तो सिलाई मशीन ले ली थी तो सिलाई करना तो सीखना ही पड़ेगा। वैसे वाला सीन मेरे साथ हुआ और बहुत सारी चीज़ें छोटी मोटी मुझे बनानी आ गई, सिलाई वगैरह करना आ गया। घर में ऐसी बहुत सारी चीज़ें रहती है जो अब सिलाई मशीन होती है तो हम कर पाते हैं, टाइम टू टाइम कर पाते हैं, वरना हमें बाहर उसको ले जाना, फिर सिलाई करके ले आना, वो सब बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग जॉब है। और यहाँ पर मैं इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को ज़्यादातर ढक के रह रखती हूँ, जिससे कि cleaning करने में ज़्यादा हमें टाइम लगाना ना पड़े, एफर्ट लगाना ना पड़े। तो यहाँ पर हमारा जो सिलाई का काम था वो भी हो गया। और अब बेड का तो वही सीन है कि जितनी बार करो उतनी बार वो बिखर जाता है, बच्चे रहते हैं तो। तो बस मैंने यहाँ पर कुछ भी किया नहीं, खाली थोड़ा बेड को झाड़ दिया, थोड़ा सा उसको टक कर दिया, जो भी चीज़ें थी वो वापस अपने जो जगह थी उस पर रख दी। यहाँ पर मैं ज़्यादातर समर में कॉटन बेडशीट की प्रीफर करती हूँ। तो यहाँ पर हमारा बेड भी बन चुका है, आप देख सकते हो।
वैसे ही जब हमारा बच्चों की वेकेशन रहता है या वीकेंड रहता है तो इस तरह के लंच बॉक्स या फिर वाटर बॉटल्स यहाँ तहाँ पड़ी रहती है जो हमारे kitchen को बिल्कुल अनऑर्गेनाइज कर देती है। तो उसके लिए प्रॉपर जगह होनी चाहिए उसको रखने के लिए। यहाँ पर मेरे पास इस तरह का प्लास्टिक का जो बास्केट था उसमें मैंने सारे लंच बॉक्स रख दिए। ये शॉपिंग बैग थी तो इसका मैंने ये वाटर बॉटल ऑर्गेनाइज करने के लिए organizer बना लिया। यहाँ पर ये शू बॉक्स का organizer बना है। सारे ही जो भी डिवाइसेस या वायरिंग वगैरह है मैंने उसमें रख दिया है। जो लंच बॉक्स केज है उसको मैंने यहाँ पर अब जो डोर है उसके पीछे रख दिया है तो दिखाई भी नहीं देगा और हैंडी भी रहेगा। तो यहाँ पर मैं ज़्यादातर ज़्यादा जो organizer है वो भी होममेड जो मैंने घर पे बनाए हैं वो सारे ही मैं काउंटर टॉप हो, kitchen हो, यानी कि घर के कोने कोने में वो ही लगे पड़े हैं। आप देख सकते हो बहुत सारे तरीके से मैंने उसको सजाया है। चीज़ें ऑर्गेनाइज रहती है, organizer में रहती है तो उसको साइड में करके नीचे से cleaning करना बिल्कुल आसान रहता है। और जहाँ भी हम रखते हैं वो एरिया बहुत ही खिल जाता है, एकदम ऑर्गेनाइज लगता है। तो यहाँ पर साथों साथ जो वुडन सेल्फ था उसमें भी थोड़ी बहुत मुझे डस्टिंग वगैरह करने की ज़रूरत लगी तो वो भी मैंने साथों साथ कर दिया। तो ये एरिया भी हमारा अच्छे से क्लीन हो चुका है। वैसा नहीं कि यहाँ पर तुम्हें ज़्यादा ही टाइम लगेगा, तो साथों साथ काम हो जाता है। यानी कि मल्टीटास्किंग जॉब अगर हम करते हैं तो कम टाइम में ज़्यादा काम हो जाता है। और यहाँ पर देखो हमारा काउंटर टॉप बिल्कुल एकदम चमक रहा है, रेडी हो गया है। और डीप cleaning करने के टाइम भी हमें इस तरह से छोटी छोटी cleaning ऑर्गेनाइजिंग करते रहते हैं तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता। उसी तरह ये फ्रूट का बास्केट है जो नेट वाला आता है, उसको आपको फेंकना नहीं है। यहाँ पर सिंक के नीचे के ड्रॉवर में कमांड हुक लगा के मैंने इसको हैंग कर दिया है। आप चाहो तो पॉलीथीन बैग्स को इसमें ऑर्गेनाइज कर सकते हो या kitchen के टॉवेल्स को आप इसमें ऑर्गेनाइज कर सकते हो और अच्छा रहता है, हैंडी रहता है, विजिबल चीज़ें रहती है। तो ये ही सारी home making tips मैं आजमाती हूँ। बहुत सारी टिप्स रहती है जो आ, वीडियो कितने भी बना ले वो ख़त्म नहीं होती है। तो आप अगर इस तरह के वीडियोस देखना मेरी चैनल पर पसंद करते हो, इसमें से कोई भी चीज़ आपको यूज़फुल लगी हो, कोई भी चीज़ आपको सीखने को मिली हो तो प्लीज़ कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। Bye bye, thanks for watching.